नमस्कार दोस्तों, stock market studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूं, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लेना। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। तो फर्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम क्या है उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है राजेश एक्सपोर्ट। तो बेसिकली राजेश एक्सपोर्ट के ऊपर सबसे पहले मैं एक पॉइंट्स में आपके साथ शेयर करूंगा। देखिए कंपनी का जो मार्केट कैप है वो कितना है, 8,000 करोड़ के आसपास, और कंपनी के जो ROC है वो ROE है कितना, सिर्फ के सिर्फ 3% के आसपास। तो अभी क्वेश्चन सबसे पहले ये आ रहा है, तो कंपनी के ऊपर ऐसे क्या हो गया कि एक टाइम कंपनी का ROC ROE तो ठीक ठाक चला था, आज एकदम ना के बराबर हो चुके हैं। चलो एक बार मैं आपको दिखा भी देता हूँ। अगर मैं रेशियोज के बारे में बात करूँ तो ROC देखेंगे तो 2014 में इसका ROC था 14%, 2015 में था 18%, 2016 में था 20%। उसके बाद देखिए धीरे धीरे करके कम होता गया और आज वो एकदम ना के बराबर पहुंच चुके हैं। तो ऐसे क्यों हुआ? क्योंकि कंपनी की जो परफॉर्मेंस है वो थोड़ा थोड़ा करके खराब होता स्टार्ट हो चुके हैं। मतलब पहले जिस तरीके से कंपनी खुद के सेल्स, खुद के प्रॉफिट ग्रोथ को मेंटेन करता था, वो बहुत हद तक कम हो चुके हैं। अभी कितना कम हुआ वो दिखाऊंगा। उससे पहले कंपनी के कैश कन्वर्जन साइकिल्स को देखना। पहले कैश कन्वर्जन साइकिल्स नेगेटिव में हुआ करता था, अभी वो पॉजिटिव में आया और वो भी ठीक ठाक है। 12 दिनों के अंदर अंदर कंपनी के हाथ में कैश आ रहा है, ये अच्छी बात है। और मज़ेदार बात यही है कि कंपनी का जो क्वार्टर रिजल्ट है वो अगर देखेंगे, कंपनी का सेल्स का जो आंकड़ा है वो बहुत हद तक पॉजिटिवली ग्रोथ हुआ। जैसे 85,000 और 1,15,000, अभी बीच में देखिए कम हो गया था, अभी देखिए कितना कम हो गया था, 38,000 हो गया था, 65,000 हो गया था, अभी वो बढ़ के 91,000 करोड़ हो चुके हैं। मतलब कंपनी पॉजिटिवली सेल्स को मेंटेन किया, पॉजिटिवली सेल्स को ग्रोथ किया। अभी एक्सपेंस और इंटरेस्ट को पेमेंट करने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट ऑब्वियसली 139,366 अभी करोड़ का प्रॉफिट हो रहा था। अभी इस बार कितना प्रॉफिट हुआ, प्रॉफिट नहीं है, उल्टा लॉस हो चुके हैं 32%। और ये भी देखेंगे तो कंपनी को टैक्स माइनस में देना पड़ा, टैक्स अगर देना पड़ता तो कंपनी का और भी लॉसेस हो जाता। तो बेसिकली कंपनी के ऊपर जो प्रॉफिट है वो प्रॉफिट होना चाहिए था, ज़्यादा प्रॉफिट होना चाहिए था, उल्टा लॉसेस क्यों हो गया? क्योंकि कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है, सॉरी ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो नेगेटिव है, पहली बात। दूसरी बात, कंपनी का डिप्रिसिएशन और इंटरेस्ट भी ज़्यादा देना पड़ा, और उसके साथ साथ कंपनी के ऊपर जो प्रॉफिट बिफोर टैक्सेस वो 14 करोड़ देखने को मिला, वो भी नेगेटिव में। क्यों? क्योंकि कंपनी आधा से इनकम में अच्छा खासा प्रॉफिट कर रहा था, इसीलिए सिर्फ 32 करोड़ के लॉसेस हुआ। अगर अदर्स इनकम में 200 करोड़ का प्रॉफिट नहीं आता तो कंपनी का एसी लॉसेज बढ़ के हो चुके थे 230 करोड़ के ऊपर। तो इस तरीके से लॉसेस कंपनी के ऊपर देखने को मिलता, जो इस बार की हाईएस्ट लॉसेस देखने को मिलता। और यही कारण के वजह से मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि राजेश एक्सपोर्ट के ऊपर एक जो गिरावट का माहौल है वो कंटिन्यू रहेगा, कंटिन्यू रहने का चांसेस है, क्योंकि मार्केट यही बता रहा है, सिचुएशन यही बता रहा है कि कंपनी के ऊपर स्ट्रेंथ अभी भी उतना स्ट्रांग नहीं है। मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि जो रेंज कंपनी क्रिएट किया है उस रेंज को ब्रेकआउट करने का कोशिश तो किया, मगर इसको फॉल्स ब्रेकआउट हिसाब से मैं आपको बोला था कि ये फॉल्स ब्रेकआउट है। तो फॉल्स ब्रेकआउट को आपको पहचानना पड़ेगा, क्योंकि जो ब्रेकआउट एक लेवल को ग्रीन कैंडल के माध्यम से हाई वॉल्यूम के साथ माध्यम से ब्रेकआउट कर रहा है और नेक्स्ट कैंडल में कुछ भी स्ट्रेंथ नहीं है, इसका मतलब वो फॉल्स ब्रेकआउट है। यहाँ पे जिस तरीके से करेक्शन हुआ और जिस तरीके से यहाँ पे देखिए ब्रेकडाउन हुआ, अभी मुझे लगा कि जिस तरीके से ब्रेकडाउन हुआ और उसके बाद जिस तरीके से कैंडल क्रिएट हो रहा है वो नीचे लेके आएंगे 240 और उसके नीचे जाएगा तो 225 तक जाने का चांसेस है। तो बेस्ट तरीके से एक नेट प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ होता देखने को मिले, अच्छा खासा नेट प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ यहाँ पे देखने को चांस मिलने का चांसेस है। तो बेसिकली इस कंपनी के ऊपर मेरा जो ओपिनियन है वो मैं आपके साथ रख चुका हूँ, आपके क्या ओपिनियन है जरूर कमेंट्स करना। हाँ, इसके ऊपर मैंने डिटेल्स वीडियो बना के दिया हूँ, उस वीडियो को जाकर आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है टाटा स्टील। देखिए टाटा स्टील के ऊपर तो चार चांद लग चुके हैं, कंपनी लाइफ टाइम हाई को ब्रेक कर रहा है। तो पिछले दिनों में ही लाइफ टाइम हाई को ब्रेक किया। तो ऐसे क्या हो गया टाटा स्टील के ऊपर जो लाइफ टाइम हाई को ब्रेक कर रहा है, उसके पीछे दो मेनली रीजन है। चलो वो दो मेनली रीजन आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। पहला रीजन क्या है, आप देख सकते हैं Tata Steel share hit record high, obviously record high है, लाइफ टाइम हाई को ब्रेक किया है। आफ्टर NCLT approve, आप देख सकते हैं NCLT ने जो अप्रूविंग मतलब अप्रूवमेंट की, तो आप देख सकते हैं अप्रूवल जो हुआ वो मतलब अमलगमेशन विथ भुवनेश्वर पावर, मतलब भुवनेश्वर का जो पावर प्लांट है उसके ऊपर एक बिग अपडेट है जो NCLT ने अप्रूवल दिया और इस अप्रूवल के चलते कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा बूस्ट देखने को मिला। आप खुद ही देख सकते हैं शेयर प्राइस में किस तरीके से एक जर्नी देखने को मिला है और मार्केट ओपन होने से लेकर क्लोजिंग तक पिछले दिनों में किस लेवल तक जर्नी किया कंपनी। ऑब्वियसली लो कितना था 170 था और हाई कितना किया 179.35, मतलब कंपनी लाइफ टाइम हाई को ब्रेक किया है। तो बेसिकली बहुत शानदार इस जर्नी हुआ, सिर्फ एक न्यूज़ के कारण नहीं, दूसरा भी एक न्यूज़ है वो भी मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। वो न्यूज़ आप देख सकते हैं, Tata Steel confirm report on potential 3.26 billion Dutch government support. Obviously ये ऑब्वियसली गुड पॉइंट्स है क्योंकि कंपनी 3.26 बिलियन का डच गवर्नमेंट सपोर्ट कंपनी यहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं और कंफर्म कर चुके हैं रिपोर्ट को, और इसी रिपोर्ट कंफर्म करने के बाद कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा बूस्ट देखने को मिला। तो जो कंपनी के ऊपर लास्ट डेज में कंपनी के ऊपर जर्नी देखने को मिले हैं, उस जर्नी को मैं आपके साथ एक बार शेयर करूंगा। अगर चार्ट को ध्यान से देखेंगे तो चार्ट में एक बिग बूस्ट देखने को मिला और ऑब्वियसली हाई वॉल्यूम के साथ हुआ है। तो जिस तरीके से इलेक्शन के दिन रिजल्ट में करेक्शन हुआ था और जिस तरीके से चार्ट बना था, मैंने आपको नेक्स्ट डे में ही वीडियो बना के शेयर किया था और मैंने आपको ये भी बताया था कि कंपनीज के ऊपर जिस तरीके से आपको चार्ट देखने को मिला है उस चार्ट के बेसिस में कंपनी के ऊपर यहाँ से बाउंस बैक होने का चांसेस है। तो बहुत दिनों का इंतजार करने के बाद, बहुत दिनों का मतलब 2021 से लेकर 2023 तक ये जो कप बना, उसके बाद छोटा सा एक हैंडल पैटर्न क्रिएट हुआ। तब मैंने आपको ये भी बताया कि मेरा एंट्री लेवल इस कप विद हैंडल पैटर्न्स को ब्रेकआउट करने के बाद होगा। तो यहाँ पे ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट कंफर्मेशन किया, जब रिटेस्ट किया तब इस जगह पे मैंने क्या किया, एंट्री लिया। और यहाँ पे एंट्री होने के बाद कंपनी क्या कर रहा है, धीरे धीरे करके कंपनी ऊपर जा रहा है। और ऊपर अगर गए तो कहाँ तक जाने का चांसेस है, कहाँ तक मेरा टारगेट रहेगा, मैं टारगेट लेके चलो 210 रुपीज़ के आसपास। तो 210 रुपीज़ के आसपास जो टारगेट निकल कर आ रहा है करीबन 43। तो कोई बात नहीं, अगर ये प्राइस और ये टारगेट मुझे 6 मंथ एटलीस्ट वो एक साल में भी मिले तो भी मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि एक साल में 43% का रिटर्न कोई छोटा मोटा रिटर्न नहीं है। इस चीज़ को इस बार इस डेटा को आपको याद रखना है। बाकी टाटा स्टील के ऊपर मेरा जो ओपिनियन है वो मैं आपके साथ शेयर किया हूँ। सिर्फ एक डिटेल्स डेटा और भी आपके मैं साथ शेयर करूँगा, वो आप ध्यान से देखना। जो टाटा स्टील के ऊपर आपको डेटा जो दिखाऊंगा वो है कंपनी का डिलीवरी का परसेंटेज। डिलीवरी का परसेंटेज मतलब कंपनी कितने पिछले दिनों में कितना डिलीवरी उठा चुके हैं। आप देखेंगे लास्ट कुछ फ्यू डेज में देखा जाए तो 4 जून जब इलेक्शन का रिजल्ट आया था तब भी डिलीवरी मतलब अच्छा खासा उठाया गया था। और उसके बाद देखिए धीरे धीरे करके थोड़ा सा डिलीवरी कम हुआ था और पिछले दिनों में फिर से डिलीवरी को रिकवरी कर चुके हैं। 40% के आसपास डिलीवरी यहाँ पे उठाया गया है। मतलब टाटा स्टील के ऊपर एक पॉजिटिवली मोमेंटम यहाँ पे देखने को मिल सकता है। बाकी इस कंपनी के ऊपर आपके क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है मारुति सुजुकी लिमिटेड। तो Maruti Suzuki India limited basically एक इंडिया के सबसे बड़े ऑटो इंडस्ट्रीज कंपनी है, क्योंकि इसका मार्केट कैप करीबन 4 लाख करोड़ पहुंच चुके हैं। कंपनी हाई ग्रोथेबल कंपनी है और इस कंपनी के कितना ग्रोथ हुआ वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। वो सबसे पहले हमको कंपनी के ऊपर टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के ऊपर लेके जाता हूँ, क्योंकि मुझे जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स मिला जिसके ऊपर मैंने एंट्री लिया उसके बारे में आपको सबसे पहले बताऊंगा। देखिए मेरा मकसद ये नहीं कि मैं जहाँ पे एंट्री ले रहा हूँ आप भी उस जगह पे एंट्री ले, ऐसे बिल्कुल मत करिएगा, क्योंकि मेरा रिस्क लेने का कैपेसिटी अलग है, आपका रिस्क लेने का कैपेसिटी अलग होना चाहिए। आपको रिस्क को मैनेज करके आपको SEBI registered एडवाइजर के साथ बातचीत करके काम करना होगा। अब मेरे बात सुनकर कभी भी कोई भी ट्रेड मत लेना, वहाँ पे आपको लॉसेस होने का चांसेस ज़्यादा रहेगा। तो बेसिकली कंपनी के ऊपर जब रेंज बना, कुछ इस तरीके से रेंज बने, और इस रेंज के बारे में मैं पिछले दिनों में ही आपको एक वीडियो बनाकर शेयर किया था। निकोलास जो एक अमेरिकन डांसर था, तो उन्होंने खुद इस स्ट्रेटजीज को फॉलो करके काम किया और ये डाउट मतलब ये जो स्ट्रेटजीज है इस स्ट्रेटजीज को रेंज ट्रेडिंग कहा जाता है। इस रेंज के बेसिस में जब भी इस रेंज के ऊपर कोई भी शेयर घूमता रहे और उसके बाद अगर ब्रेकआउट करे, ऑब्वियसली इस तरीके से रेंज तब ढूंढना चाहिए जब मार्केट अप ट्रेंड में हो। आप देखिए कंपनी टोटली अप ट्रेंड था, टोटली पहले भी एक एंट्री बना था, उसका भी टारगेट 17% मिल चुका है और इस बार टारगेट 30% का मिलने का चांसेस है।
अभी इतना परसेंटेज क्यों? क्योंकि देखिए जो रेंज बना था उस रेंज के बेसिस में मैंने स्टॉप लॉस लिया 10% और मेरा टारगेट है 30%, क्योंकि मैं हमेशा 1:3 रेशियो का टारगेट लेकर चलता हूँ। जिस तरीके से कंपनी ब्रेकआउट करके ऊपर गया और एक बार रिटेस्ट करने के लिए आया था रिजल्ट के दिन इलेक्शन का, उसके बाद देखिए जिस तरीके से बाउंस बैक कर रहा है, मुझे लगता है इस हाई लेवल को मैं एक बार मार्किंग करके देता हूँ। इस हाई लेवल का अगर ब्रेकआउट करे तो एक यहाँ से कंपनी शानदार तरीके से मोमेंटम करके ऊपर जाएगा, क्योंकि इस तरीके से ब्रेकआउट करेगा, रिटेस्ट करेगा, उसके बाद इजीली वो ऊपर जाने का चांसेस रखेंगे। बाकी मारुति के ऊपर मैंने इस तरीके से ट्रेड लेने के पीछे दो रीज़न मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहली बात, कंपनी का सेल्स का आंकड़ा बहुत शानदार है, एक्सपेंस कंपनी कंट्रोल में रखे। उसके बाद नेट प्रॉफिट 2600 करोड़ से 3900 करोड़, मतलब ऑलमोस्ट 4000 करोड़ के आसपास देखने को मिला कंपनी का नेट प्रॉफिट। तो प्रॉफिट इस तरीके से अगर ग्रोथ हो रहा है, कंपनी का प्रॉफिट का ग्रोथ परसेंटेज वाइज अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं कंपनी के इस बार प्रॉफिट ग्रोथ 100% प्रॉफिट ग्रोथ हुआ, 100% करंट ईयर में 100% आप खुद ही देख सकते हैं। करीबन 270 से 400 मतलब 30 बना, मतलब 100% से भी ज़्यादा कंपनी का यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ हुआ। तो जो कंपनी इतने शानदार तरीके से परफॉर्मेंस कर रहे हैं, क्या उस कंपनी के ऊपर डरना चाहिए? क्या उस कंपनी के ऊपर जब ट्रेड बने क्या नहीं लेना चाहिए? आप मुझे जरूर कमेंट्स कर सकते हैं। देखिए हर किसी का अलग अलग ओपिनियन होता है। मुझे इस कंपनी के ऊपर दो पॉइंट्स आपके साथ शेयर करना है। पहली पॉइंट्स क्या है, कंपनी के ऊपर जो सेल्स का आंकड़ा है, जो मई मंथ का जो सेल्स का आंकड़ा है, आप देखेंगे कंपनी टोटल 1,74,551 यूनिट यहाँ पे बेचे हैं। करीबन करीबन 2% के आसपास यहाँ पे ड्रॉप हुआ है सेल में। ऑब्वियसली थोड़ा सा ड्रॉप तो होगा ही, क्योंकि इलेक्शन का माहौल था उस टाइम। हर हिस्ट्री यही बता रहा है कि इलेक्शन टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट का सेल्स कम हो जाता है, क्योंकि कंपनी भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि एक्चुअली इलेक्शन में कौन सरकार आएंगे, वो सरकार किस तरीके से बेनिफिट देगा। तो इस सारे चीज़ों के ऊपर डाउट होते हैं, तो इसलिए कंपनी का सेल्स भी डाउन हो जाता है। उस टाइम उतना हाई ग्रोथली सेल्स कंपनी नहीं करते हैं। तो फिर भी 2% का ड्रॉप है, कोई बात नहीं, हर मंथ में पॉजिटिवली कंपनी के सेल्स बढ़ेंगे ऐसे होगा नहीं। तो इस चीज़ों को आपको हमेशा याद रखना है। बाकी इस कंपनी के ऊपर आपके क्या राय है जरूर कमेंट्स करना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है Visco trade associate limited. Visco trade associate limited के बारे में बात करो तो 2:10 रेशियो का कंपनी यहाँ पे बोनस देने सॉरी SPLIT देने वाला है। मतलब इसका 10 का जो फेस वैल्यू है वो 2 रुपया बनने जा रहा है, मतलब हर एक के बदले कंपनी आपको 5 शेयर देने जा रहा है। तो जब जल्द से जल्द इसका अपडेट आने वाला है, तो जब अपडेट आएगा तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। तो इस वीडियो में कुछ जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।